Hello everyone, welcome to fix guideline. इस सेशन के अंदर अध्ययन करेंगे अप्रैल माह के महत्वपूर्ण दिवस और बहुत इंपॉर्टेंट यानी आगामी जो एग्जाम में आने वाले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से पूछे जाते हैं प्रश्न, किस टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं वो इस सेशन के अंदर अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सात अप्रैल को कौन सा डे मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में। और ये क्यों मनाया जाता है, तो सात अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू और एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी। और फिर 1950 को प्रत्येक साल यानी सात अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। तो ये आपको फैक्ट याद करना है। विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है, तो 18 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्तमान में भारत के अंदर यूनेस्को द्वारा विश्व जो हेरिटेज साइट कितनी है तो बयालीस है, वो अलग सेशन से आपको करवाया गया है, उनको जाकर आप देख लेना। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है, वर्ष 1970 में प्रथम विश्व यानी पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया गया था, जबकि वर्ष 2016 में पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में जलवायु परिवर्तन के लिए ऐतिहासिक पेरिस समझौता, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। और वैश्विक तापमान वृद्धि को 2 डिग्री सेल्सियस कम करने हेतु यानी सिग्नेचर किए गए थे। अगले मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है यानी अंग्रेजी भाषा दिवस कब मनाया जाता है, तो 23 अप्रैल को मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है कि प्रसिद्ध लेखक विलियम शेक्सपियर के जन्मदिन और मृत्यु की तारीख दोनों को दर्शाता है, इसलिए यानी अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है। चौबीस अप्रैल को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, क्योंकि तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो नाइन्टी कह सकते हैं उन्नीस सौ जो बानवे का था, जो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को यानी लागू किया गया था। तो इस डेट को यानी कह सकते हैं कि भाई चौबीस अप्रैल को मोस्ट इंपॉर्टेंट होने की वजह से इसे राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस घोषित कर दिया गया। अगले डे की बात करते हैं, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है, तो 25 अप्रैल को मनाया जाता है। और ये मलेरिया कौन से जानवर से काटने से होता है, तो मादा एनोफिलीज मच्छर से काटने से होता है। अगले जो डे है मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो 26 अप्रैल को कौन सा डे मनाया जाता है, विश्व यानी बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इस सेशन के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट संभावित जो दिवस माने जाते हैं वो मैंने यहाँ से करवा दिए। Thank you, धन्यवाद।